हम तो सब करेंगे प्रॉफिटी बलेटी डेशो minद्र ठीक के प्रॉफिटी डेशो मतलब जों हमारी सiera čौंग प्रॉफिट्स को बता रही है जो हमारी earning capacity एक organization की earning efficiency कैसी है वो उसे बता रहे हैं ठीक है जैसे कि first हमारे पास आती है gross profit ratio क्या हो गया? gross profit revenue from operations into 100 ठीक है न? gross profit कैसे निकलता है? revenue from operations minus cost of goods sold इसमें हमेशा ध्यान रखना है कि अगर आपको gross profit बानलो बोला कि 20% है तो इसका मतलब this is your gross profit ratio इसका मतलब gross profit is 20% on sales यह interpretation ऐसे है ठीक है? अगर तुम्हें बोला हो gross profit is 20% on cost तो इसका मतलब हो गया 1.5th on cost that is 1.6th on sales ठीक है? यह logics वही है जो हमारे चले आ रहे हैं यह ratio जितनी जादा होगी? जितनी भी profitability ratios है उतना ही अच्छा होगा profitability ratios हमेशा जितनी हाई होंगी very obvious है कि हमारे profit earning capacity उतनी अच्छी है एक organization की earning efficiency उतनी अच्छी है ठीक है? next हमारे पास आती है net profit ratio net profit ratio होता है net profit after tax upon revenue from operations into 100 अच्छी है ठीक है बट इसमें भी ध्यान रखना अगर question में लिखा हो कि net profit ratio निकालनी है प्री टेक्स तो अगर प्री टेक्स निकालनी होना तो फिर हम यह net profit लेंगे यह before tax लेंगे तो ऐसा नहीं कि इसे पूछ नहीं सकते हैं पूछ तो सकते हैं कि net profit pre-tax net profit ratio निकालो तो net profit before tax into upon revenue from operations into 100 तो है और net profit कैसे आएगा gross profit minus indirect expenses plus other income और minus tax ठीक है other income कैसे आजाएंगी जो भी rent interest dividend received plus gain on sale of asset और indirect expenses क्या होंगे जितने भी हमारे office administrative expenses है selling and distribution expenses है finance cost finance cost का मतलब होगे interest paid on bank loan interest paid on debentures interest paid on debentures dividend नहीं लेते dividend तो tax के बाद आता है ना तुम्हारा क्या होता है sales है gross profit है cogs है सारे expenses आएंगे फिर profit after tax आएगा फिर preference dividend आएगा फिर equity dividend आएगा ऐसे होता है ठीक है लास्ट रेशो है ROI return on investment यह तुम्हारी business studies की book 2 में भी काम आती है ROI यह है profit before interest and tax PBIT जिस्ते हम कहते हैं अपन capital employed into hundred ठीक है profit before interest and tax PBIT अपन capital employed capital employed बताया था मैंने कैसे निकालते हैं shareholders fund plus long term debts या तो वो ले लेते हैं या fixed assets plus working capital अरे shareholders fund में reserve and surplus आ गया shareholders fund में equity share capital preference share capital and reserve and surplus अब आ गया ठीक है यह ratio जतनी ज़्याद होगी इसका मिले उतने इच्छे returns मिल रहे हैं ठीक है अब ratios के इतने सारे formulas जो है उनको learn करने का तरीका यह है बैठके तुम रट्टे लगाओगे रट्टे नहीं लग पाएंगे कोई फाइदा नहीं वेस्टेज ऑफ time and energy है अच्छा तरीका यह है कि चाहे short में लिखो लेकिन हर बार question करते समय formula लिखो यह नहीं कि बुक में से पूरी लिस्ट में से formula की लिस्ट देखी और question solve कर लिया वो तब कि अ बाइदा की लिए कर दो यह थीट बाइदा प्रॉद़ अच्छा है लिए एपने लिएफ्टे बाइदा प्रॉद़ के लिए बाइदार ऑफ च्छ बढ़के बाइदा वंगे में लिएपएज पाईदागे का के वेद्ट हो गया नोट दो नोपर का डन अब एक प्यराइटिव केश्चन आती है कि चै कोई भी रिशो करेंट रिशो लिक्विड रिशो तो आपको इसकी वेरिबल्स पता हुने जरूरी है मतलब वेरिबल्स मतलब उसके components क्या है numeratornd denominator में बहुत basic mathematical rule है कि अगर numerator increase होता है तो ratio increase होती है और अगर numerator decrease होता हैнов तो ratio decrease होती है यह बहुत basic mathematical rule है ठीक है और अगर हम denominator की बात करें तो denominator increase होगा तो ratio τkerchief और denominator ठीक है? तो अगर ऐसी कोई ट्रांजेक्शन ने जो किसी एक कॉम्पोनेंट पर इंपक्ट डाल रही है डिनोमिनेटर या निम्पेटर तो आप इन जोजिक से बता सकते हो कि रेश्यों इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी या नो चेंज होगा ठीक है लेकिन अगर कोई भी ऐसे कॉम्पोनें जैसे कि यहां पे हमने कहा issue of equity shares हमने ratio assume कर ले 3 is to 1 इस बात के बेद्यान रखना 3 is to 1 है 2 is to 1 है 1 is to 1 है 0.7 is to 1 है 0.5 is to 1 है ज़रूरी नहीं है कि जो 3 is to 1 की ratio का impact होगा वही 0.5 is to 1 पर भी हो मतलब अगर ratio की value change है तो उससे आपकी जो final answer है वो भी change हो सकता है तो रटना मत की इस transaction से तो यही impact आएगा ठीक है जैसे कि issue of equity shares है अब तो issue of equity shares का मतलब क्या हुआ cash increase हुआ मतलब current assets increase हुए तो ratio increase होगी है ना redemption of debentures मैं पढ़ा दूँ redemption of debentures का मतलब क्या हुआ कि हमने debentures redeem किये जिस year में debentures को redeem करना होता है in the year of redemption हमारे जो debentures है वो current liabilities में shift हो जाते हैं नौन current से तो यानि कि हमारे current assets भी decline हो रहे हैं और current liabilities भी decline हो रहे हैं कि समझें तो इसका मतलब अगर ratio थर्टी थाउजन अपन टेन थाउजन है क्याश कम हो रहे हैं तो थीक्या है तो थर्टी थाउजन में से 5000 और 5000 मैं इसको थर्टी थाउजन और टेन थाउजन रिज़े के 3,001 लेक भी ले सकती थी इसी वैल्यूज नहीं लेनी जो आपको कंफियूज कर दें तो सिंपल वैल्यू लो अब यह हो गया 25 अपन 5 तो 5 इस टो 1 मैंने कोई भी एक फिगर रही जो दोनों तरफ से माइनस कर दी तो फाइव की जगे 10 लेते तो वो 0 हो जाता ना इसलिए यह जो हम कर रहे है ना उसकी वैल्यू ली है मैंने मतलब कोई भी एक ऐसी फिगर ले ली जो दोनों तरफ से माइनस कर रहे हैं हम इसको सब्सक्राइब ले सकते हम एक हजार भी ले सकते थे यह जार भी ले सकते थे मैंने इस फिगर ली क्योंकि हमें मैं इसमें इस फिगर ले ली थी कैंट तो यह 352 अगय तो रेशो क्या हुए कि इंप्रूव हुए समझें? समझ में आया? करन्ट असेट्स ही इंक्रीज हो रहे हैं और करन्ट असेट्स ही डिक्रीज हो रहे हैं क्योंकि गुड्स भी हमारी करन्ट असेट्स है और कैश भी हमारी करन्ट असेट्स है तो current assets ही increase हो गए current assets ही decrease हो गए तो ratio में no change ठीक है goods purchased on credit goods purchased on credit में क्या हो रहा है current assets increase हो गए और current liabilities भी increase हो गई यानि कि यह जो 30,000 और 10,000 है इसमें मैंने 10,000 हजार और add कर दिया तो यह हो गया 4 upon 2, 2 is to 1 तो ratio decline हो गई है ना तो कोई भी question हो आप अगर कोई एक component पे impact आ रहा है तो direct निकाल लो और 2 पे आ रहा है तो करके देख लो ऐसे किसी भी ratio में आ सकते हैं of notifications ठीक है समझ में आया thank you और good luck to all of you share, subscribe the channel and press the notification button पर notification button को प्रेस करना क्यों जूँव जरूरी होता है इसलिए जरूरी होता है क्योंकि फिर में जो आगे वीडियो डानूमें तो आपका स स कीशन आ जाएगा ठीक है ना और सब्सक्राइब करना भी इसे लिए जरूरी होता है कि सब्सक्राइब करोगे तभी तो मुझे भी तो मोटिवेशन चाहिए ना कि भाई मेरे सब्सक्राइबर्स बढ़ रहे हैं तो मुझे भी चाहिए ना कि मेरे सब्सक्राइबर्स बढ़ रहे हैं तो अगर तुम वीडियो देखोगे लाइक ने करोगे कमेंट ने करोगे तो मेरे को मोटिवेशन कैसे मेलेका और मुझे ने मिलेका तुम्हें तुम्हें कैसे दूंगी है ना तो इसलिए कमेंट भी करो लाइक भी करो सब्सक्राइब भी करो शेयर भी करो ठीक है और नोटिफिकेशन वाले बेल बटन भी प्रेस कर थैंक यू